सो, आज की इस video par main aapko दिखाने वाला हूँ kaise aap इस तरह का 4K quality video editing कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर। बिफोर वाला नॉन एडिटेड है, मतलब नॉन HDR है, और आफ्टर वाला एडिटेड है, यानी कि HDR effect applied है। तो आप भी कैसे अपनी वीडियोस को इस तरह से 4K HDR quality में convert kar sakte ho, आज हम यही सीखेंगे। तो video को आप लास्ट तक ज़रूर से देखना और जल्दी से हम अपनी video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो video Ki quality को हम इन्हेंस करने वाले हैं, मतलब 4K में convert करने वाले हैं विंक एप्लीकेशन में। ये जो एप्लीकेशन आप देख पा रहे हो, इस एप्लीकेशन का यूज़ करके हम video Ki quality को 4K में convert करेंगे, ठीक है। अब बोलोगे भाई ये विंक एप्लीकेशन क्या है और कहाँ मिलेगा, तो ये विंक एप्लीकेशन एक video editing app है जिसमें कि आप अपने वीडियोस की क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हो और ये आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगा। आप टेलीग्राम पे जाकर Sksudhanshu for you search करना एंड वहाँ से गेन कर सकते हो, या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में एंड मैसेज कर देना, तो हम आपको ये विंक एप्लीकेशन प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है ना। उसके बाद आप इसे ओपन कर लो। ओपन करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे video को एडिट करने के लिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, बट आप सिर्फ यहाँ पे इमेज क्वालिटी के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद ट्राई now के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको अपनी video को सेलेक्ट करना है। अब video सेलेक्ट करने के लिए video वाले सेक्शन में आ जाना है, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करके जो video आप एडिट करना चाहोगे, जिसका भी क्वालिटी आप 4K में convert करना चाहोगे, उसे सेलेक्ट कर लेना एंड उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। ओके के ऊपर आपको क्लिक करना है, थोड़ा सा आपको जस्ट वेट करना होगा एंड आपका जो video का क्वालिटी होगा वो 4K में convert हो जाएगा, ठीक है। ये जो प्रोसेसिंग है वो प्रोसेसिंग जैसे ही 100% हो जाए, आपका जो क्वालिटी होगा video का वो 4K में convert हो जाएगा। बट उसमें थोड़ा सा और आपको एडिटिंग करना पड़ेगा, एडजस्टमेंट ये सब, then video आपका अच्छा लगेगा देखने में, ठीक है। तो उसे भी आप बिल्कुल मिस मत करना, एडजस्टमेंट का भी तरीका आपको जानना ज़रूरी है। तो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है एंड आप देख सकते हो ये बिफोर की क्वालिटी काफ़ी ब्लरी ब्लरी है और ये आफ्टर मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो क्लियरली यहाँ पे समझ आ जाएगा। देख सकते हो ये जो लेफ्ट साइड वाला है वो हमारा काफ़ी ब्लरी ब्लरी है एंड राइट साइड में आफ्टर वाला जो कि काफ़ी ज़्यादा इनहेंस है, ठीक है। आप देख सकते हो मैं इसे प्ले कर रहा हूँ, ओके। तो ये हमारा बिफोर की क्वालिटी काफ़ी ब्लरी है एंड बिल्कुल नॉर्मल सी क्वालिटी, और ये आफ्टर का बिल्कुल क्लैरिटी के साथ है और हमारी जो वीडियो वो बिल्कुल 4K में कन्वर्ट हो चुकी है, ठीक है। अब इसे और बेटर बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको डिवाइस में सेव करना होगा, उसके बाद आप इसे और एडिट कर सकते हो। तो सेव करने के लिए जस्ट सेव के ऊपर क्लिक कर देना, उसके बाद होम के ऊपर क्लिक कर देना, ये आपकी डिवाइस में सेव हो जाएगा। मतलब फर्स्ट स्टेप में आपको जस्ट इमेज क्वालिटी ऑप्शन को यूज़ करना है। Then उसके बाद आपको सामने एक यहाँ पे video editing का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। Then same video को सेलेक्ट करना है जो अभी आपने एडिट किया है, ठीक है, उसे सेलेक्ट करके जस्ट स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देना, ये ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको जस्ट ये video editing वाले सेक्शन में ही रहना है एंड स्क्रॉल करके टोनिंग के ऊपर आ जाना है, ठीक है। इसे टोनिंग के ऊपर आप आ जाना। Then उसके बाद काफ़ी सारे आपको ऑप्शन से देखने को मिल जाएंगे, इनकी हेल्प से आप अपनी वीडियो को और भी ज़्यादा बेटर कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे ये जो स्मार्ट एआई है ना, मीन्स एआई इन्हेंसमेंट, इसे यूज़ करके देखना। मैं ये नहीं बोलूँगा कि इसे यूज ही करना है, इसे आप यूज़ करके देखना। अगर आपके वीडियो के ऊपर ये अच्छा लगता है, जैसे कि नॉर्मल सी वीडियो एंड इसे इंक्रीज़ करने के बाद अगर अच्छा लगता है तो आप इसे रख सकते हो, ठीक है। तो मैं इसे क्या करता हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा थर्टी के आसपास रख देता हूँ, क्योंकि देख सकते हो थर्टी के आसपास आने के बाद वीडियो काफ़ी बेटर लग रही है, ठीक है। तो इतना आप कर देना। उसके बाद कॉन्ट्रास्ट को ज़रूर से आपको इंक्रीज़ करना है, ठीक है, टेन से ट्वेंटी परसेंट तक ज़रूर से इंक्रीज़ कर देना। Then saturation के ऊपर जाके इसे भी आपको इंक्रीज़ कर देना है अप्रॉक्स वही टेन से ट्वेंटी के आसपास। Then sharpen को थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है, ठीक है, अगेन ये भी टेन से ट्वेंटी के आसपास आप इसे इंक्रीज़ कर सकते हो। उसके बाद लाइट को हो सके ना थोड़ा सा डिक्रीज़ कर देना, तो क्वालिटी क्या और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। Then highlight के ऊपर आना है और इसे आपको इंक्रीज़ करना है एंड शैडो को डिक्रीज़ करना है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो ये बिफोर और ये आफ्टर काफ़ी बेटर लग रहा है ना, मीन्स पहले वाले के कंपेरेटिवली ये देख सकते हो पहले का क्वालिटी और ये आफ्टर काफ़ी अच्छा लग रहा है, कलर्स ये सब भी अच्छे हो चुके हैं। तो ये जो है ना ज़्यादा बेटर लग रहा है, ठीक है। तो इसलिए आपको एडजस्टमेंट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिफोर आफ्टर बेटर है, ठीक है। तो इतना करके जस्ट आप डन कर देना। एंड अगर आप चाहो तो इसका क्वालिटी और इन्हेंस करने के लिए ये जो शार्पन वाला ऑप्शन है ना, इसे आप थोड़ा और इंक्रीज कर दो, ठीक है। जैसे कि यहाँ हम सिक्सटी के आसपास कर देते हैं और आप देख पाओगे और ज़्यादा ये बेटर हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे एडजस्ट करके और बढ़िया बना सकते हो। अब उसके बाद इसे डिवाइस में सेव करने के लिए आपको यहाँ पे थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करना है, मीन्स थ्री डॉट के ऊपर, सेव के ऊपर मत क्लिक करना, थ्री डॉट्स के ऊपर आपको क्लिक करना एंड इसे फोर के सेलेक्ट करके जस्ट फ्रेम रेट को ही पूरा मैक्स करके सेव टू एल्बम के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपका जो वीडियो सेव होगा वो बिल्कुल फोर के रेजुलेशन में सेव होगा, मीन्स फोर के क्वालिटी में आपका वीडियो कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप एक नॉर्मल से वीडियो को फोर के में कन्वर्ट कर सकते हो। I hope आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है। तो आज की इस video पर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।